Hello dear student, this is Aman sir and you are watching TECHNICAL PREPRATION। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में और आप देख रहे हैं TECHNICAL PREPRATION। तो आज हम बात करने वाले हैं why double earthing is required। दो earthing की आवश्यकता क्यों पड़ती है? यार एक earthing काफ़ी नहीं था क्या? दो दो लाने की ज़रूरत है क्या? हाँ भाई ज़रूरत है, जब भी तो हम पढ़ रहे हैं ना, नहीं तो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट ही नहीं होता, एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट ही नहीं होता। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं कि डबल earthing की आवश्यकता क्यों होती है और कहाँ होती है। तो देखिए मैं यहाँ पर मैं लिख देता हूं कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, why double earthing required। ISI नियम के द्वारा earthing आवश्यक है, ये आपको मैं प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं। earthing वाले प्लेलिस्ट में देख लीजिए जिन्होंने नहीं देखा है, या फिर जिनको और कहीं समस्या आएगी वो कमेंट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आज अभी पहले समझते हैं कि why double earthing is required, दो earthing की आवश्यकता क्यों पड़ती है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको बताऊं कि आईएसआई नियम, आईएसआई क्या होता है? इंडियन स्टैंडर्ड ऑफ इंस्टीट्यूशन, यानी कि भारतीय मानक संस्थान, जो कि बिजली के उपकरणों को या और किसी भी विभिन्न प्रकार के उपकरणों को प्रमाणित करती है कि हाँ अब ये उपयोग के लिए तैयार है, उसे बोलते हैं आईएसआई। तो यहाँ पर डबल earthing के बारे में चर्चा हो रही है। देखिए जो भी लार्ज मशीन्स होते हैं, लार्ज मशीन्स यानी कि बड़े पैमाने की जो मशीन्स होती है, जैसे कि मान लीजिए कोई बड़ा सा ट्रांसफार्मर है, कोई बड़ा जनरेटर है, कोई बड़ी मोटर है, या थ्री फेज की मशीन है, या इस तरह के जो इंस्टॉलेशंस होते हैं, इनमें डबल earthing की बहुत ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंस होती है। हाँ डबल earthing की इंपॉर्टेंस होती है। या शॉर्टकट में मैं आपको जुगाड़ बताऊं तो यार एक बात बताओ, मान लो कि आप बाइक से कहीं पर घूमने जा रहे हैं अपने यार दोस्त के साथ और रास्ते में पेट्रोल खत्म हो गया, ठीक है। तो अब पेट्रोल पंप तो होता ही है हर जगह, लेकिन जरूरी थोड़ी ना है कि उस समय इंस्टेंट आपको पेट्रोल या डीजल जो भी रिक्वायर्ड फ्यूल है वो आपको मिल जाए। तो उसके लिए गाड़ियों में या व्हीकल्स में एक रिजर्व सिस्टम बनाया जाता है। वो रिजर्व सिस्टम इसीलिए होता है कि यदि रास्ते में पेट्रोल या फ्यूल ख़त्म हो जाए तो वो आपको अपने डेस्टिनेशन तक तो नहीं, लेकिन पेट्रोल पंप तो कम से कम पहुंचा ही देगा आपको, यानी कुछ दूर तक तो पहुंचा ही देगा। तो इसी तरह का जो कॉन्सेप्ट है वो डबल earthing में भी यूज होता है। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा डायग्राम बना रहा हूँ। ये मान लीजिए कोई भी एक मोटर है, तो ये जो हमारी जो ये मोटर है, इस मोटर में देखिए दो earthing की सुविधा दी गई है, एक और दो, दो earthing दी गई है ना। earthing की परिभाषा अब आपको पता है कि earthing क्या होता है, earthing किसे कहते हैं। देखिए मानव मानव की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए विद्युत झटके से बचाव करने के लिए earthing को लगाया जाता है। तो यहाँ पर ऐसा भी तो हो सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है ना कि मान लो कि कोई भी एक earthing काम करते वक्त या मशीन जब चल रही है वो फेल हो जाए। देखिए सिस्टम का कोई भरोसा नहीं होता, मशीन है, मशीन अपने हिसाब से चलेगी, मशीन अपने सिद्धांत से चलेगी। तो यहाँ पर कुछ पता नहीं है कि कभी कोई earthing फेल हो जाए या धोखा दे जाए। साधारण से शब्दों में तो यही कहेंगे ना कि भाई धोखा दे गई है, तो कोई बात नहीं। तो जब ये फेल हो जाए तो एटलीस्ट हमारे पास एक earthing तो बचेगा ना, एटलीस्ट हमारे पास एक earthing तो बचेगा ना। आ गई ना जुगाड़ वाली बात। तो ये जो earthing बचा हुआ रहेगा ये अपना काम करता रहेगा, यानी ये बचे हुए अवशेष या लीकेज धारा को ग्राउंड करता रहेगा और इस तरह से सुरक्षा जो है हो जाएगी। और यही प्रयोग जो है बड़ी-बड़ी मशीनों में, जैसे मोटर, जनरेटर, ट्रांसफार्मर, जहां पर बहुत ही ज़्यादा पैमाने में लीकेज हो या लीकेज धारा हो या जहां भी इस तरह का खतरा हो तो डबल earthing का प्रयोग कर लिया जाता है। तो इसको आप फटाफट नोट करेंगे। इलेक्ट्रीशियन थ्योरी में जहां भी आपको परेशानी आ रही है आप कमेंट कर सकते हैं, आपको आपका वीडियो नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसी तरह से बेहतर अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। मैं हूं आपका aman sir, आप देख रहे हैं TECHNICAL PREPRATION।